हाय गाइस, मैं प्रभात रंजन आप लोग का UniExamsIAS में स्वागत करते हैं। आज हम लोग ट्रेंड एनालिसिस की चर्चा करेंगे। किसकी ट्रेंड एनालिसिस? bpsc के ट्रेंड एनालिसिस। आप लोग को ये जानकारी है कि 68वीं bpsc की नोटिफिकेशन आ चुकी है और उसका लास्ट डेट भी बढ़ा दिया गया है। कब कर दिया गया है? 30 दिसंबर कर दिया गया है। और <coughs> उसमें एक चेंजेस किया गया, छोटा सा changes, one by four negative marking कर दिया गया है। मगर हम लोग अब तैयारी कैसे करें कि 100 प्लस पार कर जाए, इसी संदर्भ में हमने ट्रेंड एनालिसिस लेके आया है, जो आप देख सकते हैं। ट्रेंड एनालिसिस में यह भी देखना है कि किस सब्जेक्ट पे कितना फोकस करना है और किसको कितना इंपॉर्टेंस देना है। अब देख सकते हैं कि हमने 56 से 59 से लेके और 67वीं bpsc तक का पूरा प्रश्नों का एक ट्रेंड एनालिसिस लेके आए हैं। देखिए अब हिस्ट्री आप लोगों को दिखाई दे रहा है स्क्रीन पे। हिस्ट्री, हिस्ट्री जो है, इसे जो प्रश्न पूछे गए हैं 67वीं में 35, 66 में 25, 65 में 26, 64 में एक 31 में 31, 63 में 34, 60 से 62 में 33, 56 से 59 में कितना है 29। देखिए हिस्ट्री का कितना इंपॉर्टेंस है। ठीक है, हिस्ट्री के तीन सेक्शन होते हैं, प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक भारत होते हैं। उसके बाद इंपॉर्टेंस आता है वह जनरल साइंस का हमारे यहाँ, जो 67वीं में 30 है, 66 में 28 है, 65 में 20 है, 64 में 22 है, 63 में 20 है, 60 से 62 में 21 है, 56 से 59 में 20 है। ऑन एवरेज देखा जाए तो इसमें 25 प्लस का था, जैसे इतिहास में ऑन एवरेज 30 प्लस था, उस तरह जनरल साइंस में जो है ऑन एवरेज 25 प्लस है। अब तो 30 प्लस भी पार कर जाते हैं, कभी-कभी सीडीपी एग्जाम में 30 प्लस भी पार कर गए थे। इसके भी तीन सेक्शन होते हैं। आप जानते हैं कि भौतिकी जिसको फिजिक्स कहते हैं, केमिस्ट्री रसायन शास्त्र और जीव विज्ञान बायो। अब है बिहार स्पेशल। अब बिहार का पीटी देने जा रहे हैं और बिहार ही ना पढ़े, बिहार के बारे में जानकारी ही ना हो तो क्या फायदा। इसलिए, इसलिए क्या किया बोर्ड ने, जो bpsc आयोग ने बिहार स्पेशल प्रश्न पूछने का एक प्रावधान लाया। पहले तो प्रश्न कम पूछे जाते थे, अब एवरेज बढ़ा दिया गया है। अब देखिए कितने प्रश्न पूछे गए हैं। बिहार स्पेशल में 22 प्रश्न पूछे गए हैं 67वीं से, 66 में 22, 65 में 30, 64 में 30, 63 में 15, 60 से 62 में 15, 56 से 59 में 12 प्रश्न। ऑन एवरेज देखा जाए 56 से 59 के बाद ये बढ़ता चला गया जा रहा है और ये 25 प्लस प्रश्न पूछे जा रहे हैं बिहार स्पेशल में। बिहार स्पेशल में भी वो क्या करते हैं कि इतिहास पे फोकस करते हैं, ज्योग्राफी पे फोकस करते हैं, प्लस वहाँ की जो बजट है, बिहार इकोनॉमी में जो बजट है, जो समीक्षा है, जो आयोग है, जो समितियां हैं, जो योजनाएं चलती हैं बिहार में, उस पे प्रश्न पूछे जाते हैं।
अब हम लोग पढ़ते हैं, देखिए करंट अफेयर्स, समसामयिक मुद्दे कितना इंपॉर्टेंस है, हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंस है, इसके लिए भी इंपॉर्टेंस है। इसका क्या इंपॉर्टेंस है भाई, देखिए सड़सठवीं में 20, छियासठ में 33, पैंसठ में 34, चौंसठ में 14, तिरसठ में 23, साठ से बासठ में 23, छप्पन से उनसठ में 41 प्रश्न। सोचिए 41 प्रश्न भी पूछे गए हैं, कितना इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक। और इसमें करंट अफेयर्स में भारत से संबंधित, विश्व से संबंधित, खेल, युद्धाभ्यास, इकोनॉमिक्स से संबंधित, जैसे बजट सर्वे, किसका, भारत का बजट सर्वे, ठीक है, इसे प्रश्न पूछे जाते हैं। अब है ज्योग्राफी, ज्योग्राफी का देखेंगे थोड़ा सा कम है एवरेज। अब ये देखिए, खुद देखिए कि current affairs, history, science, Bihar special और करंट अफेयर्स मिला के प्रश्न ऑन एवरेज 105 से 10 प्रश्न बन जाते हैं। 150 में 110 प्रश्न तो चार टॉपिक से पूछ दिए गए। यदि आपका चार टॉपिक तैयार हो गया तो 90 प्लस तो यहीं से कंफर्म हो गया। अब negative marking में 90 प्लस बहुत अच्छा कोर्स स्कोर होता है, मगर हो सके कि कटअप बढ़ जाए तो 100 प्लस भी जा सकता है, इसलिए 10 प्रश्न के लिए थोड़ा सा नीचे मेहनत करना पड़ेगा आपको। क्या है कि अब देखिए इंडियन इकोनॉमी, और जिसमें 10 प्रश्न पूछे गए हैं सड़सठवीं bpsc से, छियासठ से 13, पैंसठ से 4, चौंसठ से 12, तिरसठ से 15, साठ से बासठ से 19 और छप्पन से उनसठ 21 प्रश्न पूछे गए हैं। ऑन एवरेज भी ठीक है इनका, 10 प्रश्न पूछे जाते ही हैं, ठीक है। और 10 प्रश्न है जैसे राष्ट्रीय आय किसे कहते हैं, राजकोषीय घाटा क्या होता है, समी-, कौन समिति किससे बनी होती है, किससे संबंधित है, सॉरी संबंधित होती है, ये सब प्रश्न जो पूछे जाते हैं वो पूछे जाते हैं। अब इंडियन पॉलिटी, इंडियन पॉलिटी भी एवरेज 10 प्रश्न पूछे ही जाते हैं। इसमें भी है संसद, न्यायपालिका, विधानसभा, विधान परिषद, राज्यपाल, इसे प्रश्न पूछे जाते हैं। इंडियन पॉलिटी में 67 में 10 प्रश्न, छियासठ में 7, पैंसठ में 11, चौंसठ में 11, तिरसठ में 15, साठ से बासठ 13, छप्पन से उनसठ 2 प्रश्न पूछे गए हैं। अब है इसके आगे मैथमेटिक्स और रीजनिंग, ये मिला के हर साल 10 प्रश्न पूछे जाते हैं। जिन बच्चों के मैथमेटिक्स अच्छे होते हैं और 10 में 8 निकाल, 9 निकाल लेते हैं, 8 निकाल लेते हैं या 10 में 10 निकाल लेते हैं। जिनके एवरेज होते हैं 5 निकाल लेते हैं। घबराना नहीं है, सबकी तैयारी यहाँ कराई जाएगी आपको। तो मैथमेटिक्स और स्टैटिस्टिक्स जो है सांख्यिकी से 8 प्रश्न सड़सठवीं में, छियासठ में 8, पैंसठ में 10, चौंसठ में 10, तिरसठ में 10, साठ से बासठ 5 और छप्पन से उनसठ 10 प्रश्न पूछे गए हैं। वहीं रीजनिंग से देखेंगे आप तो सड़सठ में 2, छियासठ में 2, पैंसठ में 0, नील, नील बटा सन्नाटा, क्या तो मैथमेटिक्स सब प्रश्न। चौंसठ में 0, नील बटा सन्नाटा, कहाँ प्रश्न, सब मैथमेटिक्स में। तिरसठ में 0 चला गया मैथमेटिक्स में। साठ से बासठ 5 प्रश्न, रीजनिंग 5 मैथमेटिक्स, और छप्पन से उनसठ 0, नील बटा सन्नाटा, कहाँ चला गया मैथमेटिक्स में। आप देख लीजिए कि 150 प्रश्नों में हम लोग को ऊपर, ऊपर के चार section history, general science, Bihar special current affairs पे फोकस करना है। उसके अलावा इधर भी फोकस करना है, ऐसा नहीं कि फोकस नहीं करना है, फोकस इधर भी करना है ताकि 20-30 प्रश्न यहां से निकल जाए। और इस तैयारी से, इस एनालिसिस देखेंगे, इस तरह हम लोग तैयारी करेंगे सब्जेक्ट वाइज, तो 100 प्लस आराम से पार कर जाएंगे। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जिसके माध्यम से भविष्य में भी इसको बार-बार देख सकें आप। मैं दो मिनट हट जाता हूं, देख लीजिए आप लोग, <coughs> सॉरी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब देखिए, हमने एक प्रोग्राम डिजाइन किया है मेरी संस्था ने कि कैसे आप 100 प्लस पार करेंगे bpsc प्री के लिए, और खासकर 68 bpsc प्री के लिए। भाई तैयारी तो करनी है, निकालना भी है और <coughs> लोगों को दिखाना भी है, दोस्तों को भी दिखाना है। और प्रीलिम्स का कटऑफ कम नहीं जा रहा है, आप लोग खुद देख रहे हैं कि इस बार कटऑफ जो गया था 67वीं का 113, 66 के 108, तो ये नॉन नेगेटिव में था। अब नेगेटिव में 100 प्लस बहुत होता है। हमने एक ऐसा प्रोग्राम डिजाइन किया है जिससे आप 100 प्लस आराम से पार कर सकते हैं। हमने ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों मोड में, हिंदी इंग्लिश दोनों मोड में क्या किया है, तैयारी कराना शुरू कर दिया है। इसके लिए टेस्ट सीरीज डिजाइन किया है सबसे लोएस्ट फीस में। फी बाद में चर्चा करेंगे, पहले हम लोग देख ले किस सब्जेक्ट का टेस्ट कब है। 27 दिसंबर को हम लोग टेस्ट रखे हैं बिहार स्पेशल, हमने बताया था ना एवरेज 20 प्लस, तो उसके लिए पहला टेस्ट बिहार स्पेशल 27। 3 जनवरी साइंस 30 प्लस, एवरेज 30, 25 से 30, उसके लिए सेकेंड टेस्ट साइंस। 10 जनवरी हिस्ट्री 30 प्लस, 35 भी जाता है, 38 भी गया है, तो उसके लिए हिस्ट्री हम लोग रखा है हम लोग 10 जनवरी को। उसका 14 जनवरी को इकोनॉमिक्स और मैथमेटिक्स 10 10 20 प्रश्न, सॉरी। उसके बाद हमने रखा है 17 जनवरी को ज्योग्राफी का टेस्ट रखा है हमने, 10 एवरेज 10 तो आ ही सकता है, 10 में 5 6 कम से कम आ ही सकता है आपको, अच्छी तैयारी हो तो, और तैयारी करना है अच्छी, इसलिए ये प्रोग्राम डिजाइन किया गया है। उसके बाद 20 जनवरी को फिर लौट आए हम लोग बिहार स्पेशल 20 प्लस के लिए हम लोग। फिर साइंस के लिए 24 जनवरी को लौट आए हम लोग, कहाँ साइंस 20 प्लस के लिए, 30 है, 20 भी निकल गया नेगेटिव में, बहुत अच्छा स्कोर हो गया। प्लस 28 जनवरी को हम लोग फिर हिस्ट्री रखे हैं 30 प्लस वाला। प्लस उसके बाद हम लोग रखे, रखे हैं सॉरी 31 जनवरी को पॉलिटी का टेस्ट रखे हैं, जो 10 प्लस तो प्रश्न पूछते हैं। एवरेज पॉलिटी में क्या होता है कि हर बच्चों को पॉलिटी आता है और द-, 10 में यदि अच्छी तैयारी हो जाएंगे तो 8 भी निकल जाएंगे आपके। प्लस हमने करंट अफेयर्स ने बताया था ना, करंट अफेयर्स 20 प्लस 41 प्रश्न पूछे गए हैं छप्पन सौ उनसठ में, 20 प्लस प्रश्न पूछे जाते हैं, 25 प्लस भी जा सकते हैं कभी कभी। तो करंट अफेयर्स के लिए 3 फरवरी का टेस्ट रखा गया है। पूरे टेस्ट ये डिजाइन किया गया, ऐसा डिजाइन किया गया कि 100 प्लस आराम से ला सकते हैं। मगर इसके अलावा आपकी तैयारी कैसी है, इसके लिए हमने 3 फुल टेस्ट का प्रोग्राम का प्रावधान रखा है। और इस फुल टेस्ट की कहानी ये है कि फुल टेस्ट के बाद ओपन डिस्कशन कराया जाएगा सबके लिए। अपने भाई बंधु मित्र जो भी है उनको बता दीजिएगा, फुल टेस्ट ओपन डिस्कशन के साथ होगा।
और ये तीन टेस्ट जो फुल टेस्ट है 5 फरवरी, 7 फरवरी और 9 फरवरी को होगा। एक बात और खास बात कि फर्स्ट टेस्ट फ्री होगा, सबके लिए होगा फ्री, और आप ही के लिए नहीं, आपके दोस्त, महीम, भाई, बंधु जितने हैं, कलीग, सबको लेके आइए, फ्री ऑफ कॉस्ट टेस्ट। आप मेरे टेस्ट प्रोग्राम से ही देख सकते हैं कि मेरी संस्था किस ओर जा रही है, आपको तैयारी का सुधार कैसे है, किस लेवल पे ले जाएंगे हम लोग, सौ प्लस पार कराएंगे कराएंगे, ये सब बताया है, उस टेस्ट से पता चल जाएगा मेरे। इसके अलावा फी का देखिए, हमने बताया था फी ऑफलाइन के लिए हमने रखा है दो हजार रुपये में एक रुपया कम, सोचिए कितना, उन्नीस सौ निन्यानवे रुपये रखा है। और ऑनलाइन के लिए एक हजार रुपये में एक रुपया कम, तो भाई नौ सौ निन्यानवे। इतने कम फी में इतनी अच्छी तैयारी कहीं नहीं मिलेगी। मैं दावा नहीं ठोकता और ना कुछ चुनौती देता हूं, बस मैं कहता हूं कि मेरी संस्था UniExamsIAS द्वारा ऐसा डिजाइन किया गया है कि सौ प्लस आ ही सकता है आराम से, प्लस ये फी इतनी कम फी में, प्लस आप हमसे जुड़ने के लिए मेरे कुछ देखिए, जैसे फेसबुक है उसके माध्यम से जुड़ सकते हैं आप लोग, टेलीग्राम तो एक कॉमन चीज हो गया सोशल मीडिया का एक, उसके टेलीग्राम पे आपको डेली क्विज मिलेगा, करंट अफेयर्स मिलेंगे, प्लस जो भी नया नोटिफिकेशन आएगा वो सब डाल दिया जाता है, वो मिलेंगे आपको। उसके बाद है इंस्टाग्राम भी है, ट्विटर है। ट्विटर का कोई काम होता नहीं है, ट्विटर भाई ट्वीट खेलने के लिए होता है। आजकल ट्विटर का हैंडल क्या काम है, ट्विटर खेल के अपने आप को फॉलोइंग, फॉलोइंग बढ़ाना है। ठीक है, मैं किसी शिकायत नहीं कर रहा हूं। ये मेरा प्रोग्राम है, इसके माध्यम से आप लोग पूर्णतः तैयारी कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, thanks, good night.